शुरुआत करेंगे बड़ी खबर से। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं रायपुर से, जहां पर पूर्व सांसद sohan potai का निधन। एम्स में चल रहा था कैंसर का इलाज, आज सुबह अस्पताल में ली अंतिम सांस। कांकेर लोकसभा सीट से चार बार भाजपा के रहे सांसद आदिवासी नेता sohan potai का निधन। कांकेर लोकसभा सीट से चार बार सांसद रह चुके हैं पूर्व सांसद sohan potai का निधन। एम्स में चल रहा था कैंसर का इलाज, आज सुबह अस्पताल में अंतिम सांस ली। कांकेर लोकसभा सीट से चार बार भाजपा के सांसद रहे हैं आदिवासी नेता sohan potai का निधन। तो कांकेर लोक कांकेर लोकसभा सीट से चार बार सांसद रह चुके हैं। एम्स में चल रहा था कैंसर का इलाज। तो पूर्व सांसद sohan potai का निधन, एम्स में चल रहा था कैंसर का इलाज, आज सुबह अस्पताल में ली अंतिम सांस। कांकेर लोकसभा सीट से चार बार भाजपा के सांसद रहे हैं आदिवासी नेता sohan potai का निधन। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए बात करते हैं रायपुर से संवाददाता शशिकांत साहू से। शशिकांत, sohan potai अब इस दुनिया में नहीं रहे, कितने लंबे समय से उनका इलाज चल रहा था कैंसर का?
आ, बिल्कुल देखिए, भाजपा के जो है दिग्गज नेता और चार बार जो है सांसद रहे sohan potai का जो है आज निधन हो गया। रायपुर के एम्स में जो है उनका निधन हो गया। काफी लंबे समय से उनका इलाज जो है जारी था, लेकिन जो है अंतिम सांस जो है आज उन्होंने ली है। आदिवासी नेता उन्हें कहा जाता था, आदिवासियों के लिए हमेशा खड़े रहते थे, उनके काम के लिए किए जाते थे। हालांकि इसको लेकर जो है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल समेत तमाम नेताओं ने जो है श्रद्धांजलि उन्हें अर्पित की है। साफ कहना था कि जो है sohan potai हमेशा जो है आदिवासियों के लिए काम करते थे, उनके लिए हमेशा खड़े रहते थे। चार बार जो है भाजपा के सांसद भी रहते। हालांकि जो है भाजपा ने उसका टिकट बीच में काट दिया था, जिसके बाद भी वे हमेशा जो है आदिवासियों के हित के लिए काम करते रहे। अंततः जो है एम्स में उनके लंबे समय से इलाज चल रहा था और आज जो है उन्होंने अंतिम सांस ली है। जी।
अब उनका अंतिम संस्कार कब किया जाएगा और कहां पर किया जाएगा?
बिल्कुल देखिए, उनके गृह ग्राम कांकेर के अंतर्गत आता है, वहाँ जो है उनका जो है अंतिम संस्कार किया जाएगा। इसमें जो है जो भाजपा के नेता है समेत आदिवासी जो नेता है सभी जो है इसमें शामिल होंगे। जी।
जी शशिकांत, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो पूर्व सांसद sohan potai का निधन हो गया। एम्स अस्पताल में लंबे समय से कैंसर का इलाज चल रहा था।